Hello everyone, welcome again to fine art study. तो हम MFA painting का 2017 का क्वेश्चन पेपर सोल्व कर रहे थे। तो लास्ट में इसमें 120 क्वेश्चन थे, हमने 60 क्वेश्चन हम पहले पार्ट में सोल्व कर चुके हैं। अब नेक्स्ट जो 60 क्वेश्चन है वो हम इस पार्ट में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। ओके, 61 नंबर क्वेश्चन है हमारा, डेथ ऑफ मार्थ किसने चित्रित किया था? तो जो डेथ ऑफ मार्थ है वो डेविड ने चित्रित किया था। अब लेकिन देखिए इस क्वेश्चन में भी थोड़ा सा कंफ्यूजन है, जो इसके आंसर की है उसमें इसका राइट आंसर सेजोन लगाया हुआ है, तो इसको भी आप एक बार कंफर्म कर लीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि सबका कंफ्यूजन दूर हो जाए। नेक्स्ट है, तीन क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें कि थोड़ा सा कंफ्यूजन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांज मार्क किस आंदोलन से संबंधित हैं? तो जो फ्रांज मार्क हैं वो अभिव्यंजनावाद से संबंधित थे। ऑप्शन 3 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, block figure style of Greek vase painting किस नगर के लिए प्रधानतः प्रयुक्त किए गए थे? एक minute, black figure style of Greek vase painting, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, क्रोंथ जो थे अराउंड 700 BC के लगभग ये पेंटिंग जो है वो यूज़ की गई थी। किस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the meaning of art किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी हर्बर्ट रीड ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नंबर सेकंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीर सैयद अली कौन थे? तो मीर सैयद अली चित्रकार थे, मुगल स्कूल का चित्रकार था अकबर के समय में, ईरानी शैली के ये कलाकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियोतो चित्रकार किस वाद से संबंधित थे? तो जो जियोतो कलाकार हैं वो गोथिक कला से संबंधित थे। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा तत्व दृश्य कला तत्वों के अधीन नहीं है? इसमें नहीं पूछा है। तो देखिए जो एलिमेंट्स हैं आप जानते हैं, जो आर्ट के एलिमेंट्स हैं, ठीक है, तो इनमें से आप देख सकते हैं इनमें से कौन कौन सा रेखा नहीं है। रेखा, रंग, रूप, ये सभी आर्ट के जो एलिमेंट्स है वो है, लेकिन जो शैली है, जो स्टाइल है वो आर्ट का एलिमेंट नहीं है, आर्ट के तत्व नहीं है। तो इसका इसमें नहीं पूछा है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा शैली। उसके बाद नंबर 68 है, कौन से मुगल बादशाह के शासन में सर्वाधिक चित्रकार कार्यरत थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी रेखाओं का प्रयोग शेड दर्शाने हेतु वर्जित है? मतलब कि इनमें से कौन सी जो रेखा है उनका प्रयोग शेड दर्शाने के लिए, इफेक्ट जो शेडिंग इफेक्ट है उनको देने के लिए नहीं किया जाता। ठीक है, इसमें नहीं पूछा है, इसमें वर्जित पूछा है। क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तो इसमें जो वर्ताकार है, ठीक है, वर्ताकार का उपयोग हम कभी भी शेड दर्शाने के लिए नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्रकला के अधीन बूंदी लघु चित्रों की विषय वस्तु क्या थी? तो रागमाला जो चित्र है वो बूंदी चित्रकला है उसकी विषय वस्तु थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कलाकार सांद्रो बोत्तिसेली कौन से स्थान से संबंधित है? तो सांद्रो बोत्तिसेली जो थे वो इटली से संबंधित थे, इटली से ये संबंधित थे। उसके बाद नेक्स्ट है, कला संबंधी पुस्तक आर्ट एंड सोसाइटी के लेखक का नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हर्बर्ट रीड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नव प्रभाववाद के प्रेरणा कौन थे? तो जो शौर्य थे वो नव प्रभाववाद के प्रेरणा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलाकारों द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाला इनमें से एक मानक सफ़ेद रंग का कौन सा गलत नाम अंकित है? इंग्लिश में भी देख लीजिए आप इसे। Which one of these is an incorrect name among the standard white colour applied by artist? तो इनमें से कौन सा जो कलर है वो कौन सा वाइट कलर है जो चित्रकारों द्वारा प्रयोग में नहीं लाया जाता? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्ट्रा वाइट। अल्ट्रा वाइट चित्रकारों द्वारा प्रयोग में नहीं लाए जाते। बाकी फ्लैग, चाइनीज़ और लीड जो है वो तीनों ही चित्रकारों द्वारा प्रयोग में लाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा रवि वर्मा की आरंभिक कला शिक्षा के कला गुरु कौन थे? तो इन्होंने जो इनके जो गुरु हैं वो अलागिरी नायडू थे, वो ऑप्शन में नहीं है। इन्होंने जो तेल विधि से चित्र सीखे थे वो थियोडोर जेनसन से सीखे थे, तो इसमें वही ऑप्शन में है, तो हम इसे थियोडोर जेनसन ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है नंबर 76, इन भारतीय कलाकारों में किसे नवप्रभाववादी कलाकार माना गया है? <clears throat> तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर 1, NS Bendre जो थे उसे नव प्रभाववादी कलाकार माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कलाकार मातिस कौन से वाद से जुड़ा हुआ है? तो जो मातिस थे वो जंगलवाद से जुड़े हुए थे, फाविज्म जो है उससे ये संबंधित थे। नेक्स्ट है, प्रतीकात्मक रूप में अद्भुत रस के लिए कौन सा जो रंग है वो प्रयुक्त किया जाता है? तो अद्भुत रस के लिए पीला रंग यूज में आता है। नेक्स्ट है, इन कलाकारों में से कौन उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध दृश्य चित्रकार है? अब देखिए इसमें अकॉर्डिंग टू मी, मेरे हिसाब से इसमें मदन लाल नागर होना चाहिए, लेकिन आंसर की में इसका सतीश चंद्र दिया हुआ है, तो आप इसे एक बार कंफर्म कर लीजिएगा और बताइएगा ज़रूर आंसर उसमें कमेंट बॉक्स में कि कौन सा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध कलाकार वान गोग का पूरा नाम क्या है? तो वान गोग का पूरा नाम था Vincent van Gogh. Next question है, कलकत्ता कला विद्यालय के प्राचार्य का नाम क्या था? तो E.V. Havel जो थे वो कलकत्ता कला विद्यालय के प्राचार्य थे। नेक्स्ट है, अजंता के कौन से नंबर की गुफा में छदंत जातक का चित्रांकन मिलता है? तो इसकी जो गुफा नंबर 10 है उसमें अजंता की गुफा नंबर 10 में छदंत जातक का चित्रण मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माव रंग का विरोधी क्या है? तो जो माव कलर है उसका विरोधी क्या है? माव जो कलर है उसका विरोधी है पीला। इन गुफाओं में कौन सी गुफा में भारतीय कला के अधीन विविध धर्मों के श्रेष्ठ उदाहरण मिलते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एलोरा, क्योंकि देखिए जो अजंता है उसमें बौद्ध धर्म से संबंधित मिलते हैं, तो इस तरह से जो एलोरा है सिर्फ इसी में जो सभी धर्म बौद्ध जैन धर्म से संबंधित जो बौद्ध जैन धर्म वगैरह से हैं इनसे संबंधित जो चित्र है वो मिलते हैं। नेक्स्ट है, रंगों के विशेषज्ञ ओस्टवाल्ट का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यूरल शब्द की उत्पत्ति कौन सी भाषा के साथ जुड़ी मानी जाती है? तो जो म्यूरल शब्द है वो इंग्लिश शब्द से इसकी उत्पत्ति जुड़ी हुई मानी जाती है। म्यूरल जो भित्ति चित्र होते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा चित्रकला का प्रमुख विषय क्या था? तो जो कांगड़ा है वहाँ के जो प्रमुख विषय थे वो थे राधा कृष्ण, ठीक है। इसमें राधा कृष्ण ऑप्शन में नहीं है, तो राधा कृष्ण को हम देख सकते हैं कि थीम्स ऑफ लव, तो जो उनकी बेसिकली जो थीम थी तो वो लव की थी राधा और कृष्ण के बीच, तो इसलिए इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा प्रेम आधारित चित्र, प्रेम पर आधारित जो चित्र थे वो उनकी विषय वस्तु थी। नेक्स्ट है, कीमत की दृष्टि से अत्यंत मूल्यवान चित्र महिषासुर के कलाकार का नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तैयब मेहता। बहुत ही फेमस जो चित्र है वो था महिषासुर, ठीक है, ये तैयब मेहता का। और इनका काली, the rickshaw pulling और ये सब इनके बहुत ही, जो काली है वो भी इनका बहुत फेमस चित्र था। तो तैयब मेहता का जो जन्म है वो 1925 में हुआ था और इनकी मृत्यु 2009 में हुई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलाकृति दांडी मार्च के शिल्पकार का नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा question answer option number 2, DP Roy Chowdhury. Next question है, आधुनिक कला में वह कौन सी प्रवृत्ति है जहां ज्यामितीय रूपों का वर्चस्व दिखाई पड़ता है? इंग्लिश भी देखिए आप, जो ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स हैं वो किस मॉडर्न आर्ट में दिखाई देती हैं? तो घनवाद जो है, घनवाद में जो पेंटिंग बनाई जाती थी वो ज्योमेट्रिकल शेप्स में बनती थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैलखंडों की कुमारी नामक चित्र का सृजन कौन से चित्रकार ने किया था? तो इसे किसने बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लियोनार्डो दा विंची। नेक्स्ट है, कांगड़ा चित्रकला की उपशैली कौन सी थी? तो गुलेर जो है वो उपशैली थी कांगड़ा की, ये एक पहाड़ी चित्रकला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समकालीन भारतीय चित्रकला का एक ऐसा चित्रकार जिसकी अधिकांश कला साधना फ्रांस में रहकर हुई थी। तो SH रजा जो थे, option number B, SH Raza जो थे उनकी जो अधिकांश शिक्षा है वो फ्रांस में पूरी हुई थी। नेक्स्ट है, 20 रुपए के नोट के पीछे के भाग पर कौन से वृक्ष का अंकन है? अब देखिए ये 2017 का क्वेश्चन पेपर है, 2017 क्वेश्चन पेपर है, और जो नए वाले हैं उसको आप कमेंट में बताइएगा कि नए वाले जो जो 20 का नोट है उस पर किसका अंकन मिलता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा पाम ट्री। ठीक है, पाम का जो पेड़ है वो उसके पीछे मिलता है। ताड़ का वृक्ष, ताड़ का वृक्ष जो है 20 रुपए के पुराने नोट पर, और नए नोट का आप कमेंट में बताइएगा कि किस का अंकन मिलता है। नेक्स्ट है, जयपुर की लघु चित्रकला से जुड़े कलाकारों का पसंदीदा विषय क्या था? तो बिहारी सतसई जो है वो जयपुर के कलाकारों का प्रसिद्ध विषय था, पसंदीदा विषय था उनका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौंदर्य की चर्चा करते समय कांट के दर्शन का प्रमुख आधार क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97, केवल आसपास की रेखाओं को खींचकर उत्पन्न किया गया छाया प्रकाश क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब छाया प्रकाश का आसपास रेखाओं को खींचकर जो छाया प्रकाश का प्रभाव उत्पन्न किया जाता है उसे चेरास्क्यूरो बोलते हैं। ऑप्शन नंबर 3 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यूरोपीय चित्रकारों के मध्य रेम्ब्रा के चित्र कौन से विशेष लक्षण के आधार पर पहचाने जा सकते थे? मतलब उनमें रेम्ब्रा के जो चित्र थे उनमें ऐसा क्या विशेष बात थी जो सभी चित्रकारों के बीच में से रेम्ब्रा के चित्र अलग से दिखाई देते थे? तो उसका कारण था छाया और प्रकाश, लाइट एंड शेड जो थे वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा इनमें से कौन सा पक्ष रेखा का प्रधान गुण नहीं है? नहीं पूछा है यहाँ पर, ठीक है। तो इनमें से देखिए कंट्रोल, डेंसिटी, फोर्स या एक्शन, नियंत्रण और शक्ति, गति, तो ये आप देख लीजिएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा डेंसिटी, शायद घनत्व, घनत्व बोलते हैं इसको, घनत्व जो है, हाँ घनत्व, डेंसिटी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन चित्रकार है जिसे आधुनिक कला का पितामह माना जाता है? इनमें से किसे आधुनिक कला का आधुनिक कला का पितामह माना जाता है? तो जो पॉल सेजॉन है, इन्हें पॉल सेजा जो है इन्हें आधुनिक चित्रकला का पितामह माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 101, बंगाल के प्रसिद्ध चित्रकार A.R. Chughtai, Abdul Rahman Chughtai, इनका पूरा नाम ध्यान रखिएगा, अब्दुल रहमान चुगताई, अपने चित्रों में कौन सी विशिष्ट टेक्निक को अपनाते थे?
तो इनके जो चित्र हैं वो ये वॉश पद्धति में ये चित्र बनाते थे। लाहौर में इनका जन्म हुआ था 1894 में और 1975 में इनकी मृत्यु हुई थी। इनके जो चित्र थे उनमें फारसी प्रभाव देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः ऑप्टिक्स का संबंध किससे है? तो जो ऑप्टिक्स है उसका संबंध है रे ऑफ लाइट से। Option number 4। Next है, what is space? अंतराल से क्या आशय है? तो अंतराल होता है कलाकार का कार्य क्षेत्र, जिस क्षेत्र पर, जिस एरिया पर जो कलाकार है वो कार्य करता है उसे अंतराल होता है वो। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नंबर 4 है, प्राइमावेरा शीर्षक से निम्नांकित कलाकृतियों को आप कौन सी कला श्रेणी में रखेंगे? तो जो प्राइमावेरा है वो इनमें से क्या है? उपन्यास है, मूर्ति शिल्प है, एक चित्र है या एक वस्तु रचना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये पेंटिंग। नेक्स्ट है, भूदृश्य चित्रांकन को पृथक विधा के रूप में किसने प्रस्तुत किया था? तो इनमें से कौन है जिन्होंने भूदृश्य जो चित्रकला है उसे अलग रूप में प्रस्तुत किया था? तो भूदृश्य कला के जो प्रसिद्ध चित्रकार थे तो वो थे कांस्टेबल। ऑप्शन नंबर 3 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अजंता भित्ति चित्रों के ठीक बाद कलाकार ने कौन से नवीन चित्राधार पर चित्रांकन किए थे? जब अजंता पर चित्रकारी की गई थी, अजंता में भित्ति चित्रों पर, दीवारों पर चित्र बनाए गए थे, लेकिन अजंता के ठीक बाद में जो चित्रकार थे उन्होंने किस पर चित्र बनाना प्रारंभ किया था? तो वो किया था ताड़ पत्रों पर। ऑप्शन नंबर 2 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was Pandit Sen? Pandit Sen कौन थे? तो ये एक चित्रकार थे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108 है, प्री रेफेलाइटिज्म स्टाइल कब आविष्कार हुआ था? जो प्री रेफेलाइटिज्म था स्टाइल था उसका कब आविष्कार हुआ था? तो 1848 में इसका आविष्कार हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्रेलिक कलर क्या है? तो एक्रेलिक कलर जो है वो सिंथेटिक कलर है। ऑप्शन ए नंबर ए इनका राइट आंसर हो जाएगा। 110 नंबर क्वेश्चन है, प्रिंट मेकिंग कितने प्रकार की होती है? तो ये होती है 4 प्रकार की, रिलीफ, इंटेग्लियो, प्लेनोग्राफी और स्टेंसिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल पेंटिंग के लिए कौन से तेल की आवश्यकता होती है? जब हम ऑयल पेंटिंग बनाते हैं तो इनमें से हमें किस तेल की आवश्यकता होती है? तो वो होती है लिनसीड ऑयल की। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर है।
इनमें से कौन सा वेनिस स्कूल की पेंटिंग नहीं है? मतलब कौन सा है इनमें से जो वेनिस स्कूल का पेंटर नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राफेल। जो राफेल थे वो वेनिस स्कूल से के पेंटर नहीं थे। उसके बाद नेक्स्ट है, किस भारतीय चित्रकार ने अपने स्वयं के चित्र को चित्रित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, A Ramchandra जो थे उन्होंने अपने स्वयं के चित्र ही बनाए थे। नेक्स्ट है, पेस्टल की प्रकृति क्या है? तो पेस्टल की जो प्रकृति है वो chalk crayon. Option number second इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चित्र परंपरा में सभी चित्रण किसे कहते हैं? तो जो सभी होता था वो होता था व्यक्ति चित्रण, पोर्ट्रेट पेंटिंग। पट चित्रकला कौन से राज्य की देन है? तो जो पट चित्रकला है वो उड़ीसा की देन है। प्रसिद्ध चित्र गवर्निका के चित्रकार का नाम बताइए। तो पिकासो, जो पाब्लो पिकासो थे वो गवर्निका के चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 118 नंबर है, रेखांकन में प्रयुक्त पेंसिल में उपस्थित वह कौन सा पदार्थ है जो काले रंग का प्रभाव छोड़ता है? तो पेंसिल में जो ब्लैक कलर का जो होता है तो वो होता है ग्रेफाइट। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है हमारे आज का वीडियो का, भारतीय पुनर्जागरण किस स्कूल को जाना जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण जो है वो बंगाल स्कूल को, बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट को जाना जाता है। ऑप्शन 1 इसका राइट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राथमिक कलर ग्रुप क्या है? तो देखिए इसमें इस क्वेश्चन में ऑप्शन 3 भी हो सकता है और ऑप्शन 2 भी हो सकता है। कैसे? इसमें अकॉर्डिंग टू आंसर की इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड इसको राइट माना है, लाल, नीला और पीला। ठीक है, लेकिन कई बार क्वेश्चन में ये भी पूछा जाता है कि ये वाला ऑप्शन भी रहता है कई क्वेश्चन पेपर में, लाल, हरा और नीले को भी सही माना जाता है। तो पदार्थ के ये तो होते हैं पदार्थ के मूल रंग और ये होते हैं प्रकाश में प्रकाश के मूल रंग। ठीक है, तो इसका हो जाएगा सेकंड नंबर। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन पेपर, 120 क्वेश्चन पेपर हैं। तो अपने दोस्तों के साथ ये क्वेश्चन पेपर ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। साथ ही अगर पसंद आए तो और ऐसे ही क्वेश्चन पेपर्स के लिए और प्रैक्टिस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching.